गुड आफ्टरनून एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है कंपटीशन Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। हम डील कर रहे हैं current affairs और कल और परसों हमने दो भागों में डील किया है, राष्ट्रीय एवं अंतरराष्ट्रीय वे सभी समसामयिकी जो हमारे जून के तीसरे हफ्ते में हमारे लिए महत्वपूर्ण रही है। आज हम उनसे MCQs सॉल्व करने की कोशिश करते हैं और देखते हैं कि क्या हमसे वे सभी MCQs बन पा रहे हैं या नहीं। लेकिन उससे पहले जो आप लोगों के लिए एक इंफॉर्मेशन है वो ये है कि 30 जून 2024 से हमारे कंपटीशन Community में इंटीग्रेटेड अप्रोच में एक टेस्ट सीरीज लॉन्च की जा रही है, जो आप लोगों के लिए Pre+Mains दोनों के लिए ही क्या होगी, इंपॉर्टेंट होगी। और ये दोनों ही टेस्ट सीरीज एक साथ शुरू हो रही है कब, 30 जून को। जो कुछ चुनिंदा छात्र होंगे जो शुरुआत में ही क्या करा लेंगे, इसमें एनरोल करा लेंगे, उन्हें अप टू 60% तक का क्या मिलेगा, डिस्काउंट ऑफर भी यहाँ पर दिया जा रहा है। आप लोगों का प्री के टेस्ट सीरीज में अलग और Mains के टेस्ट सीरीज में अलग, टाइम वेस्ट ना हो, एनर्जी वेस्ट ना हो, इसलिए हमने क्या किया है, इसे एक समग्र रूप देने की कोशिश करी है। इंटीग्रेटेड रूप में 85 टेस्ट आप लोगों को यहाँ पर देखने मिलते हैं टोटल में, जिसमें से 55 जो टेस्ट हैं वो किसके लिए डेडिकेटेड हैं, प्रीलिम्स के लिए डेडिकेटेड हैं, और 30 टेस्ट जो हैं वो किसके लिए डेडिकेटेड होंगे, Mains के लिए डेडिकेटेड होंगे। दोनों की ही शुरुआत एक साथ हो रही है 30 जून को, यानी एक ही दिन एक ही सिलेबस का पहले आप लोग बहुविकल्पीय प्रश्नों को सॉल्व करेंगे, उसके बाद में उसी में ही आप लोगों को एक्सपी-, एक्सपीरियंस दिलाया जाएगा किसका, सब्जेक्टिव वे में उन्हीं सिलेबसों को कैसे डील करना है उसके बारे में, यानी कि प्री और प्लस Mains दोनों का ही ये क्या होने वाला है, एक लॉन्ग टर्म टेस्ट सीरीज के रूप में आप लोगों को देखने मिल रहा है। आप लोग यहाँ पर अपना जितने भी सेंटर्स हैं आपके, यानी कि बिलासपुर का मंगला ब्रांच और आपका कौन सा गांधी चौक का ब्रांच, फिर रायपुर का ब्रांच, दुर्ग का और राजनांदगांव का हमारा जो कंपटीशन Community का ब्रांच है, आप वहां पर वॉक इन करके भी यहां पर एनरोल करा सकते हैं। आप हमें कॉल करके भी क्या कर सकते हैं, एनरोल करा सकते हैं। आप हमारे टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, टेलीग्राम के ग्रुप को। आप हमारी वेबसाइट में जा करके भी आप क्या कर सकते हैं, इंफॉर्मेशन ले सकते हैं और अपने आप को एनरोल करा सकते हैं। आइए शुरू करते हैं आज का जो हमारा MCQ सेशन है। और सबसे पहला जो हमारा सवाल होगा वो होगा, what is not true about Smriti Mandhana. Smriti Mandhana के बारे में क्या सच नहीं है? मतलब यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है, स्मृति मंधाना जो हमारी क्या है, इंडियन क्रिकेट प्लेयर हैं, उनके बारे में क्या सच नहीं है, ये पूछा जा रहा है, है ना। तो आइए हम लोग स्टेटमेंट्स को पढ़ते हैं। ऑप्शन नंबर ए है, वर्तमान में वह भारतीय महिला क्रिकेट टीम की उप कप्तान है। ऑप्शन नंबर बी है, उन्होंने लगातार दो शतक बनाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर होने का क्या किया है, इतिहास रच दिया है। यानी कि उन्होंने लगातार दो शतक बनाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर खिलाड़ी बनकर इतिहास रच दिया है। ऑप्शन नंबर सी, उन्होंने शतक बनाने के मामले में भारतीय महिला क्रिकेट टीम की पूर्व कप्तान को स्कोर के स्कोर को क्या कर लिया है, बराबरी कर ली है और उन्होंने वह दुनिया की सबसे ज्यादा शतक बनाने वाली दसवीं रैंक की महिला खिलाड़ी बन गई हैं। आप लोगों को बताना है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है अबाउट स्मृति मंधाना। आप सभी हमारे कमेंट सेक्शन का यूज करेंगे या फिर अपने पास में एक पेन और कॉपी रखेंगे ताकि हमारा ये जो वीडियो है ये खत्म होने के बाद में आप अपना स्व मूल्यांकन कर सकें, कितने क्वेश्चंस आपसे सही हो रहे हैं, कितने क्वेश्चंस गलत हो रहे हैं, जो गलत हो रहे हैं उनके पीछे में आपका रीजन क्या है, क्या वो फैक्ट्स हैं, फैक्चुअल क्वेश्चंस हैं, क्या वो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस हैं, या फिर क्वेश्चंस को आपने ठीक से नहीं पढ़ा, कहीं पे नॉट ट्रू की जगह ट्रू आपने पढ़ करके सॉल्व कर लिया। ये सभी चीजों को हम बोलते हैं माइन्यूटली एग्जामाइन करना। यही सारी चीजें आपके एग्जाम में आप लोगों को क्या करती हैं, हेल्प करती हैं। तो what is not true about Smriti Mandhana? She is currently the vice captain of Indian women's cricket team. She created history by becoming the first women, uh, cricket player to score two consecutive centuries. She equaled the score of ex-captain of Indian women cricket team in scored centuries. She has become the 10th ranked women player to score maximum centuries in the world. तो जो ऑप्शन ए है हमारा ये बिल्कुल सही है। ये वर्तमान में हमारी क्या है, उप कप्तान है, वाइस कैप्टन है, है ना, उप कप्तान है। तो हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाता है क्या, करेक्ट। इसके बाद में she created history by becoming the first women cricket player to score two consecutive centuries. क्या ये सही है? सही तो है, लेकिन ये आधा सही है, ये पूरा सही नहीं है। यहाँ पर आप लोगों से स्पेसिफाई नहीं किया गया है। स्मृ-, ये जो स्मृति मंधाना है ये भारतीय क्रिकेट की वो दूसरी फीमेल प्लेयर है जिन्होंने क्या किया है, दो लगातार, अ, मैचेस में सेंचुरीज बनाई हैं, लेकिन इन्होंने बनाया है किसमें, वन डे इंटरनेशनल में। इसके पहले 1976 में संध्या अग्रवाल, संध्या अग्रवाल ने क्या किया है, इन्होंने भी आपका क्या किया था, दो लगातार मैचों में दो शतक जड़े थे, लेकिन वो इनमें इन्होंने किसमें किया था, तो ये इन्होंने किया था टेस्ट सीरीज में, टेस्ट सीरीज में। लेकिन आपसे स्टेटमेंट क्या बोल रहा है, She created history by becoming the first Indian women cricket player to score two consecutive centuries. लगातार दो शतक लगाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर बन गई हैं, तो नहीं, वो पहली बार दो लगातार मैचों में शतक बनाने वाली भारतीय महिला क्रिकेटर बन गई हैं, लेकिन किस खेल में, वनडे इंटरनेशनल में, इन्होंने टेस्ट सीरीज में नहीं है। तो आप लोगों से अगर यहाँ पर इस स्टेटमेंट का हम जवाब देखें तो ये स्टेटमेंट हमारे लिए हो जाता है गलत, क्योंकि पहली बार जो दो शतक लगाने वाली दो लगातार मैचों में व्यक्ति हैं उनका नाम है संध्या अग्रवाल। लेकिन जब आप लोगों से यहाँ पर वनडे इंटरनेशनल या फिर टेस्ट मैच स्पेसिफाई कर देगा तब वहां पर हम लोगों को क्या होगा आंसर हमारे लिए, अगर वनडे इंटरनेशनल है तो स्मृति मंधाना, टेस्ट मैच होगा तो संध्या अग्रवाल। तो ऑब्वियसली जब हमारे पास में ऑप्शन नंबर बी गलत है और हमें चूज करना वही है तो हमारा सही आंसर हो जाएगा क्या, ऑप्शन नंबर बी। इसके साथ में हमारे जो दो अदर ऑप्शंस हैं उनको भी हम लोग पढ़ लेते हैं। She equalled the score of ex captain of Indian women cricket team in scored centuries. मतलब कुल मिलाकर के स्मृति मंधाना ने आज तक के वनडे इंटरनेशनल में सात शतक जड़े हैं और इन्होंने जो हमारी मिताली राज थी, जो पूर्व कप्तान थी भारतीय क्रिकेट की, उनके स्कोर को क्या कर लिया है, बराबरी कर ली, कर ली है। इसके बाद में वे क्या बन गई हैं, स्मृति मंधाना ये स्कोर करने के बाद में विश्व की दसवीं सबसे ज्यादा सेंचुरीज बनाने वाली महिला भी बन गई हैं। तो बाकी सारे स्टेटमेंट्स हमारे क्या हैं, सही हो जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, which is true about the Public Examination Prevention of Unfair Means Act 2024। सार्वजनिक परीक्षा या फिर लोक परीक्षा अनुचित साधन निवारण अधिनियम 2024 के बारे में क्या सही है? अब यहां पर क्या बोल रहा है, क्या सही है, what is true about this पूछ रहा है। It was passed by the parliament on 16th June 2024. It received the assent of president on 20th June 2024. It has been implemented from 21st June 2024. या फिर none of the above statements are true. यानी कि 16 जून 2024 को संसद द्वारा पारित किया गया था, 20 जून 2024 को राष्ट्रपति की स्व, की स्वीकृति इसे प्रदान हुई, 21 जून 2024 से यह लागू किया गया, या फिर उपरोक्त में से कोई भी कथन सत्य नहीं है। ये आप लोगों से ऑप्शन में पूछा जा रहा है। आप लोग बताएंगे लोक परीक्षा अनुचित साधनों का निवारण या फिर रोकथाम अधिनियम 2024 के बारे में क्या सत्य है।
तो यहाँ पर आप लोगों के लिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसका जो, इसे जो लागू किया गया है वो किया गया है कब से? 21 जून 2024 से। 21 जून 2024 से इसे लागू किया गया है, फ्रॉम 21 जून 2024। इसे जो पार्लियामेंट से पास कराया गया था वो कराया गया था 9 फरवरी 2024 को। इसके बाद राष्ट्रपति की मुहर इसमें लग गई थी 12 फरवरी को, और फाइनली ये कब जाकर के लागू हुआ है तो 21 जून 2024 को ये लागू किया गया है। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं, which of the following statements is correct regarding the public examination prevention of unfair means act 2024। मतलब पिछले ही जो क्वेश्चन था आपका, लोक परीक्षा अनुचित साधनों का रोकथाम अधिनियम 2024 के बारे में क्या सत्य है पूछ रहा है, करेक्ट पूछ रहा है, क्या सत्य है। इट हैज 6 चैप्टर्स, यानी कि इसमें 6 अध्याय हैं। ऑप्शन नंबर बी है इट हैज 19 सेक्शंस, यानी कि इसमें 19 धाराएं हैं। इट हैज 3 शेड्यूल्स, यानी कि इसमें 3 क्या है, अनुसूचियां हैं, है ना। तो 6 यहां पर क्या है, अध्याय, क्या यहां पर 6 अध्याय हैं। 19 क्या है, धाराएं, क्या यहां पर 19 धाराएं हैं। 3 अनुसूचियां, क्या यहां पर 3 अनुसूचियां हैं। तो इनमें से कौन सा या कौन कौन सा ऑप्शन हमारे लिए सही है, हमको ये बताना है। हमारे पास ऑप्शन है केवल एक, केवल एक सही है यानी कि 6 अध्याय सही है, केवल 2 सही है यानी कि 19 धाराएं सही हैं, 1 और 2 सही है यानी कि 6 अध्याय और 19 धाराएं, या फिर 1 2 3 तीनों ही सही है, 6 अध्याय 19, अ, आपका धाराएं और 3 अनुसूचियां। इसका जवाब आप लोग देंगे। तो यहां पर आप लोगों के लिए जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number C, 1 and 2 only, यानी कि आपका यहाँ पर जो, अ, public examination prevention of unfair means act 2024 है, इसमें कुल मिलाकर के हमारी कितनी धाराएं हैं, 6 धाराएं हैं, अ, माफ कीजिएगा, कितने अध्याय हैं, तो 6 अध्याय हैं, बिल्कुल सही है। कितनी धाराएं हैं, तो ये 19 धाराएं हैं इसमें, ये भी बिल्कुल सही है। लेकिन अनुसूचियों के मामले में हमारे पास कितनी अनुसूची है, केवल और केवल एक इसमें अनुसूची है। तो यहां से हमारे लिए ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा क्या आंसर, ऑप्शन नंबर सी, केवल 1 एंड 2।
ये हो जाएगा यहाँ पर हमारे लिए क्या ऑप्शन। अगला चलते हैं, Who amongst the following declared minimum support price for crops? निम्नलिखित में से कौन फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य घोषित करता है? Very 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 important question है ये। Ministry of Agriculture and Farmer Welfare, Ministry of Finance, Cabinet Committee on Economic Affairs या फिर Commission for Agricultural Cost and Price. इनमें से कौन सी वो संस्थान है जो फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य घोषित करती है? कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, वित्त मंत्रालय, आर्थिक मामलों पर कैबिनेट समिति या फिर कृषि लागत एवं मूल्य आयोग या फिर Commission for Agricultural Cost and Price. जवाब देंगे इसका। तो यहाँ पर इसका जवाब आप लोगों के लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, CACP या फिर Commission for Agricultural Prices Cost and Prices. होता ये है फाइनल जो डिसीजन, ये जो CACP है इसे सिफारिशें देने के लिए क्या किया गया है, बनाया गया है कि फसलों के लिए कितना न्यूनतम समर्थन मूल्य होना चाहिए। ये सिफारिश देती है किसे? केंद्र सरकार को, सेंट्रल गवर्नमेंट को। सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करती है, इसे राज्य सरकारों और प्लस जो भी आपके मंत्रालय इससे संबंधित होते हैं, मिनिस्ट्रीज को ये क्या कर देती है, इसकी सिफारिशों को भेज देती है। इन सभी से पास होने के बाद में ये चला जाता है किनके पास में, ऑप्शन नंबर सी के पास में, यानी कि आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति में चला जाता है ये, cabinet committee for economic affairs, यहाँ ये भेज दिया जाता है। जो फाइनल डिसीजन होता है वो लेता है कौन, Cabinet Committee on Economic Affairs, मतलब आर्थिक मामलों पर कैबिनेट समिति इसमें निर्णायक भूमिका निभाती है। लेकिन वो फाइनली क्या करती है, आपके CACP को भेज देती है अपना निर्णय लेकर के, और अंतिम में जो घोषणा की जाती है वो करता है कौन, CACP ही घोषणा करता है। तो अगर ऐसा कभी आप लोगों को फंसाने वाला क्वेश्चन आया जहां पर आप लोगों को दोनों मिल रहा है, तब आपको यहाँ पर लगाना है क्या, Commission for Agriculture Cost and Price. लेकिन अगर आप लोगों को सब्जेक्टिव वे में जब डील करना होगा तब आप लोग बोलेंगे जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस होते हैं या फिर न्यूनतम समर्थन मूल्य होती है उन्हें Commission for Agriculture Cost and Price घोषित करती है। किसके माध्यम से या फिर किसकी सहायता से, तो Cabinet Committee on Economic Affairs की सहायता से। तो वहां पर जब सब्जेक्टिव डील करेंगे।
वहां आप लोगों को ये दोनों ही नामों को मेंशन करना आवश्यक हो जाएगा। आगे चलते हैं। What is Nagastra? Nagastra एक क्या है? सोलर इंडस्ट्रीज द्वारा विकसित आत्मविनाशकारी ड्रोन, सतह से हवा में मार करने वाली बैलिस्टिक मिसाइल, हवा से हवा में मार करने वाली बैलिस्टिक मिसाइल या फिर लड़ाकू टॉर्पीडो। इनमें से क्या है Nagastra one? Self destructive drones developed by Solar Industries, surface to air ballistic missile, air to air ballistic missile या फिर कॉम्बैट टॉर्पीडो। तो ये यहां पर आप लोगों के लिए हो जाएगा option number A, self destructive drones. ये है आपका सोलर इंडस्ट्रीज जो भोपाल बेस्ड है, उसके द्वारा आत्मनिर्भर भारत के मुहिम के तहत निर्मित ये क्या है आपका सेल्फ डिस्ट्रक्टिव ड्रोन्स है, जिसे भारतीय सेना में क्या किया जाएगा, कमीशन कराया जाएगा। तो नागास्त्र क्या है, सेल्फ डिस्ट्रक्टिव ड्रोन्स हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, who amongst the following was appointed as the pro tem speaker of 18th Lok Sabha? Very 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 important. निम्नलिखित में से 18वीं लोकसभा का प्रो टेम स्पीकर किसे नियुक्त किया गया है? Option A Om Birla, option B Bhartrihari Mahtab, option C Piyush Goyal या फिर option D none of the above. 18वीं लोकसभा जिनके लिए चुनाव 2024 में कराए गए आम चुनाव, उनमें 18वीं लोकसभा का गठन करने के बाद में जो पहली उसकी क्या होगी, मीटिंग होगी या फिर पहला उसका क्या होगा, आयोजन किया जाएगा, उसकी अध्यक्षता कौन करेगा ये आप लोगों को बताना है, क्योंकि प्रोटेम स्पीकर का कार्य ही यही होता है, जो पहली बैठक होती है उसकी अध्यक्षता करता है वो। जितने मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स होते हैं लोकसभा के लिए चुन करके आए होते हैं, उन सभी को क्या करता है, उन सभी के लिए शपथ का शपथ उन लोगों को दिलाता है, साथ में स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के क्या कराता है, निर्वाचन कराता है। ये सभी काम है किसके, प्रोटेम स्पीकर के। तो 18वीं लोकसभा में किसे ये बनाया गया है, ओम बिरला को, भर्तृहरि महताब, पीयूष गोयल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहां से आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर बी हो जाएंगे आंसर, यानी कि भर्तृहरि महताब को क्या बनाया गया है, 18वीं लोकसभा का प्रो टेम स्पीकर नियुक्त किया गया था। World's highest rail bridge Chenab rail bridge is built at an elevation of, दुनिया की सबसे ऊंची रेल पुल जिसका नाम है क्या, चिनाब रेल पुल, जो कि कहां पर है, जम्मू एंड कश्मीर में, जम्मू एंड कश्मीर में है।
यह कितनी ऊंचाई पर बनाया गया है? आप लोगों से सवाल ये पूछा जा रहा है। 259 मीटर्स, 359 मीटर्स, 459 मीटर्स या फिर 559 मीटर्स। ऐसे ही फैक्चुअल क्वेश्चंस आपके वन डे एग्जाम्स में आते हैं और ये क्वेश्चन भी एक्सपेक्टेड है, आप लोगों से पूछा जा सकता है। 259, 359, 459 या फिर 559। तो यहाँ से आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आंसर। 359 मीटर्स की ऊंचाई पर समुद्र तल से क्या बनाया गया है? चिनाब ब्रिज को बनाया गया है, जो लगभग एक हजार एक सौ उन्यासी फीट की ऊंचाई हो जाती है और ये एफिल टावर से भी ज्यादा क्या है, ऊंची है। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, what is India's rank in recently release global index 2024, global peace index? हाल ही में जारी वैश्विक शांति सूचकांक 2024 में भारत का स्थान क्या रहा है? वेरी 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 इंपॉर्टेंट। 113, 114, 115, 116, कौन सा रैंक रहा है भारत का वैश्विक शांति सूचकांक 2024 जिसे हाल ही में घोषित किया गया है उसमें? 113, 114, 115, 116। तो यहाँ पर आप लोगों के लिए जो जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 116। 116 हो जाएगा हमारे पास यहाँ पर क्या, ऑप्शन नंबर डी आंसर। पिछले साल भारत का जो रैंक रहा है 126 रहा है आउट ऑफ 163 कंट्रीज, लेकिन ये कब का था? 2023 में। लेकिन 2024 में हमारा रैंक क्या हो गया है? 116 हो गया है आउट ऑफ 163 कंट्रीज। तो हमने 10 पायदान का क्या किया है, अपना परफॉर्मेंस इंक्रीज किया है। Which amongst the following institution releases the data for global peace index? निम्नलिखित में से कौन सी संस्थान वैश्विक सूचकांक, वैश्विक शांति सूचकांक के डेटा जारी करती है? United Nations Peace Council, International Monetary Fund, Indian Institute, माफ कीजिएगा, Institute of Economics and Peace या फिर वर्ल्ड बैंक। संयुक्त राष्ट्र शांति परिषद, अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष, अर्थशास्त्र और शांति संस्थान या फिर विश्व बैंक। इनमें से कौन सा वो संस्थान है जो क्या करता है आप लोगों के लिए, माफ कीजिएगा, वैश्विक शांति सूचकांक करता है, क्या रिलीज करता है? ये कौन सा संस्थान है? United Nations Peace Council, International Monetary Fund या फिर Institute of Economics and Peace और वर्ल्ड बैंक।
तो यहाँ पर आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आंसर, यानी कि Institute of Economics and Peace द्वारा हर साल क्या किया जाता है, वैश्विक सूचकांक, वैश्विक शांति सूचकांक जारी किए जाते हैं। जो 2024 में फर्स्ट कौन आया है, ये भी एक क्वेश्चन है, आगे चलते हैं। Which country topped the Global Peace Index 2024? वैश्विक शांति सूचकांक 2024 में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? आयरलैंड, आइसलैंड, ऑस्ट्रिया या न्यूजीलैंड? ये ऑस्ट्रेलिया नहीं है, ऑस्ट्रिया है, ऑस्ट्रिया है ना। तो आयरलैंड, आइसलैंड, ऑस्ट्रिया या फिर न्यूजीलैंड, इनमें से कौन सा वो देश है जो Institute for Economics and Peace द्वारा वर्ल्ड इकोनॉमिक इंडेक्स जो रिलीज किया गया है उसमें टॉप किया है 2024 में? Ireland, Iceland, Austria, New Zealand. यहां पर आप लोगों के लिए आंसर हो जाएगा आइसलैंड। आइसलैंड हो जाएगा यहां पर क्या आप लोगों के लिए ऑप्शन, ऑप्शन नंबर बी। और आइसलैंड सन 2008 से निरंतर इस सूची को क्या कर रहा है, टॉप कर रहा है, मतलब पूरे विश्व का सबसे शांत जगह है कौन, आइसलैंड। और ये 2008 से निरंतर क्या बना हुआ है आपका, टॉप रैंक पर बना हुआ है वर्ल्ड पीस इंडेक्स में। सेकेंड नंबर पर आता है आयरलैंड, ठीक है, और 116वें नंबर पर है कौन, इंडिया। बहुत ही, हम भी तो बहुत क्या है, शांति प्रिय देश हैं, इसलिए हम लोग क्या हैं, 116वें रैंक पर हैं। आगे चलते हैं। अ, अगला question, the year 2025 has been declared as the year for dash by the United Nations General Assembly. संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा वर्ष 2025 को खाली स्थान का वर्ष घोषित किया गया है। ऑप्शन नंबर ए शांति और समृद्धि, ऑप्शन नंबर बी पारिस्थितिकी और पारिस्थितिकी तंत्र, पारिस्थितिकी और पारिस्थितिकी तंत्र, सौर ऊर्जा, या फिर ऑप्शन नंबर डी क्वांटम विज्ञान और अनुप्रयोग। तो peace and prosperity, ecology and ecosystem, solar energy cooperation या फिर quantum science and application. United Nation की आम सभा यानी कि संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा क्या किया गया है 2025 को क्या वर्ष घोषित किया गया है?
शांति समृद्धि, पारिस्थितिकी और पारिस्थितिकी तंत्र, सौर ऊर्जा सहयोग, क्वांटम विज्ञान और अनुप्रयोग, peace and prosperity, ecology ecosystem, solar energy cooperation या फिर क्वांटम साइंस एंड एप्लीकेशन। तो यहाँ से आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आंसर, यानी कि 2025 को the year for quantum science and application घोषित किया गया है यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली के द्वारा। ये इस क्वांटम साइंस पर हुए सबसे पहले जो आपके प्रयोग रहे हैं उनके 200 वर्ष पूरे होने पर, 200 वर्ष पूरे होने पर इसे क्या किया गया है, अ, 2025 को क्वांटम साइंस और विज्ञान, अ, क्वांटम विज्ञान और अनुप्रयोग का क्या किया गया है, वर्ष घोषित किया गया है। By which amendment was ninth schedule added to Constitution of India? क्योंकि हाल ही में बिहार में 65% जो आरक्षण का मुद्दा था जिसे पटना हाई कोर्ट ने असंवैधानिक घोषित कर दिया है, तो आरक्षण संबंधित आप लोगों का पूरा का पूरा जितना भी मामला है उन सभी से वनडे एग्जाम्स के लिए आप लोग तैयारी अपना कर ही लेंगे, है ना। क्योंकि आज हमारा क्या खत्म हो रहा है, Mains खत्म हो रहा है, है ना, कि 2023 में राज्य लोक सेवा आयोग द्वारा कंडक्ट कराए जाने वाली जो राज्य की सेवा परीक्षाएँ होती हैं उनका जो मुख्य चरण होता है या फिर Mains का एग्जामिनेशन होता है वो आज खत्म हो रहा है। वरना अगर ये मामला थोड़े दिन पहले आया होता तो ये पूरा रिजर्वेशन वाला भी आप लोगों को क्या करता, आपके क्वेश्चन पेपर में देखने को मिलता। लेकिन आगामी एक डेढ़ वर्षों तक, एक वर्षों तक मिनिमम आप लोगों का जो आरक्षण का पूरा मामला है और उससे सम, अ, उससे संबंधित जो आपके संविधान के प्रावधान हैं वे सभी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो जो नौवीं अनुसूची है उसे भारतीय संविधान में कब शामिल किया गया, ये आप लोगों से सवाल पूछा जा रहा है। आप लोग इसका जवाब देंगे। पहली संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन, अ, बयालीसवां संविधान संशोधन 1976, चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 या फिर इकसठवां संविधान संशोधन 1988। First constitutional amendment act 1951, forty second constitutional amendment act 1976, forty fourth constitutional amendment act 1978 या फिर sixty first constitutional amendment act 1988। इनमें से कब नौवीं अनुसूची को भारतीय संविधान में शामिल किया गया, ये आप लोगों से पूछा जा रहा है।
तो जवाब यहाँ पर हो जाएगा हमारे लिए ऑप्शन नंबर वन, पहली संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे, माफ कीजिएगा उन्नीस सौ इक्यावन में ही क्या कर दिया गया था, नौवीं अनुसूची को शामिल करा दिया गया था भारतीय संविधान में। चलिए आगे बढ़ते हैं। Who is the current captain of Indian women's cricket team? भारतीय महिला क्रिकेट टीम की वर्तमान कप्तान कौन है? हमने देख लिया क्या उप कप्तान कौन है, स्मृति मंधाना, अभी थोड़ी देर पहले हमने देखा। तो हम यहाँ से क्या कर सकते हैं, इन्हें कैंसिल कर सकते हैं। इसके बाद में मिताली राज, क्या मिताली राज है? नहीं, वो भी हमने देखा, वो क्या रही हैं, हमारी पूर्व कप्तान रही हैं भारतीय क्रिकेट टीम की। अब हमारे पास में केवल दो ऑप्शन बच जाते हैं, option number A Harmanpreet Kaur या फिर option number D none of the above. तो यहां से हमारे लिए Harmanpreet Kaur option number A हो जाएंगी क्या, हमारे भारतीय महिला क्रिकेट टीम की वर्तमान क्या है, ये कप्तान है। आगे चलते हैं। वर्ल्ड रेफ्यूजी डे किस दिन मनाया जाता है? विश्व शरणार्थी दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? दस जून, पंद्रह जून, बीस जून, पच्चीस जून। विश्व शरणार्थी दिवस, वर्ल्ड रेफ्यूजीज डे, दस जून, पंद्रह जून, बीस जून, पच्चीस जून। दस जून, पंद्रह जून, बीस जून, पच्चीस जून। तो यहां से आप लोगों के लिए जो जवाब हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी, बीस जून। बीस जून को प्रति वर्ष अपने स्थानों से विस्थापित होकर के दूसरी जगहों पर शरणार्थी के रूप में रहने वाले लोगों को चिन्हांकित करने के लिए, उनके प्रति सद्भावना जाहिर करने के लिए बीस जून को प्रतिवर्ष हम क्या मनाते हैं, विश्व शरणार्थी दिवस मनाते हैं। अगला जो हमारे पास क्वेश्चन है, where was the one hundred twelfth international labour summit organised? एक सौ बारहवां अंतर्राष्ट्रीय श्रम शिखर सम्मेलन कहां आयोजित किया गया? Option A New York, New York, option B London, option C Cape Town या फिर option D Geneva. New York, London, Cape Town या फिर जिनेवा। ये जो आपका अंतर्राष्ट्रीय श्रम शिखर सम्मेलन है, ये अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का क्या है, सबसे महत्वपूर्ण बैठक होती है। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की ये क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट मीटिंग होती है। हाल ही में इसका एक सौ बारहवां संस्करण क्या किया गया था, आयोजित कराया गया था। कौन से शहर में कराया गया था, ये आप लोगों को जवाब देना है। New York, London, Cape Town या फिर जिनेवा।
तो यहां से आप लोगों के लिए ऑप्शन हो जाएगा option number D, Geneva. Switzerland Geneva में क्या कराया गया था? अंतरराष्ट्रीय श्रम शिखर सम्मेलन का 112वां संस्करण आयोजित कराया गया था। उम्मीद करते हैं आप सभी को इन सभी सवालों से ये समझ में आ रहा होगा कि हम किस प्रकार से हमारी समसामयिकी जो होती है उससे हम बहुविकल्पीय प्रश्नों को बना सकते हैं और सॉल्व कर सकते हैं। मैं आप सभी से उम्मीद करूंगा कि आप अंत तक हमारे इन वीडियोस में बने रहेंगे, ताकि जो दो चार क्वेश्चंस आपके current affairs के छूट जाते हैं, क्योंकि हम कंटिन्यूअसली current affairs को फॉलो नहीं कर पाते, एग्जाम से पहले जो भी मार्केट में मैगजीन्स होती हैं उनको फॉलो करते हैं, लेकिन उनमें काफी सारे डेटा छूट जाते हैं। तो वो जो तीन चार क्वेश्चन का गैप आता है वो रैंक डिसाइड करने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। हम कोशिश करेंगे आप लोगों को अंत तक क्या करें, इस current affairs की सीरीज में ज्वाइन करके रखें, ताकि ये जो तीन चार क्वेश्चन जो सबसे छूटते हैं वो ना छूटें। बने रहिएगा हमारे चैनल पर, लाइक शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। Thank you, thank you so much.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम CoCo।